गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं टीएस मीणा, TS Academy पर आपका स्वागत है। चलो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि बयालीस किलोग्राम कीमत वाले किस बयालीस किलोग्राम कीमत वाले कितने किलोग्राम चावल को पचास किलोग्राम कीमत वाले seventy point five seven point five kilogram चावल के साथ मिलाना चाहिए ताकि परिणामी मिश्रण को तिरपन दशमलव दस किलोग्राम की दर से बेचकर अट्ठारह प्रतिशत का लाभ प्राप्त किया जा सके। ठीक है, यानी देखो अब क्या बोल रहा है, कितना तिरपन दशमलव दस किलोग्राम चावल, ठीक है, तिरपन दशमलव दस किलोग्राम चावल बेचकर अट्ठारह प्रतिशत का लाभ, ये क्या है आपका सेलिंग प्राइस है। अब ये क्या इसने कॉस्ट प्राइस दे रखा, तो इसका भी कॉस्ट प्राइस निकालो। ठीक है, यानी ओवरऑल कॉस्ट प्राइस निकालूं मैं चावल का, ठीक है, तो कितना है, तो इसका कॉस्ट प्राइस कितना आएगा ओवरऑल का, इसका कॉस्ट प्राइस आएगा ये कितना एक सौ अट्ठारह, ठीक, ये पॉइंट से कटा दो ज़ीरो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटा, ये कटेगा तो ये आएगा आपका फोर्टी फाइव टाइम। ठीक, ओवरऑल कितने पे बेचा, पैंतालीस किलोग्राम पे ख़रीदा था। ठीक है, तो ये बयालीस किलोग्राम वाला है, ये है पचास किलोग्राम वाला, ओवरऑल आपका पैंतालीस किलोग्राम का। ठीक है, ठीक, तो एलिगेशन लगा दो। ठीक, ठीक है, ये कितना है फाइव, ये कितना है थ्री, यानी जो आपकी चावल है वो किस अनुपात में three ratio five, five is ratio three में, लेकिन उसने कहा ये चावल का है, भाई ये तो है चावल का, ठीक, ठीक है, और ये है चावल का, ठीक, ठीक, ये वन टाइप का है और ये सेकंड टाइप का है। तो दूसरे टाइप का चावल उसने कहा कि पचास किलोग्राम चावल जो है वह कितने हैं के साथ मिला रहा है सेवन पॉइंट फाइव, यानी थ्री किसको रिप्रेजेंट करेगा, सॉरी सॉरी थ्री किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये कर रहा है सेवन पॉइंट फाइव को। ठीक, इसीलिए दूसरे दूसरे टाइप का चावल किसको बराबर थ्री पॉइंट फाइव को, तो एक की वैल्यू किसके बराबर टू पॉइंट फाइव के, इसीलिए पाँच की वैल्यू किसको रिप्रेजेंट करेगी, फाइव की वैल्यू रिप्रेजेंट करेगी बारह दशमलव पाँच को। यानी दूसरे प्रकार का चावल कितना लेना चाहिए, बारह दशमलव पाँच के जी कितना लेना चाहिए, बारह दशमलव पाँच, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अनिल ने दस हज़ार रुपये के मूल्य के दो वस्तुएं ए और बी खरीदी, ठीक है, यानी दस हज़ार में कितनी दो वस्तु खरीदी ए और बी। उसने वस्तु ए को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा तथा बी को दस प्रतिशत हानि पर बेच दिया। पूरे लेन देन में उसे कोई लाभ या हानि नहीं हुई। वस्तु ए तथा ए का विक्रय मूल्य कितना है? देखो ये ए टाइप की वस्तु है और ये बी टाइप की वस्तु है। ए को कितने प्रतिशत लाभ है? पंद्रह प्रतिशत लाभ पर, और बी को कितने हानि पर? दस प्रतिशत हानि में बेचा। ठीक, ठीक है। ओवरऑल जो है इसमें ना तो लाभ हुआ नहीं हानि हुआ, ठीक, ठीक है। यानी ये कितना हो जाएगा? टेन हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा? ये पंद्रह हो जाएगा। यानी अगर वस्तु को किस अनुपात में बेचा? टू रेशो फाइव में, ठीक है, इस अनुपात में वस्तु को बेचा, ठीक, ठीक है। यानी एक की मूल्य दूसरी कितनी? फाइव की, दोनों रिप्रेजेंट यानी किसकी वैल्यू की, ठीक, ठीक है। अब देखो उसका क्या कहना है, सॉरी ये थ्री, ठीक, दोनों काट लिया मैंने, ठीक है। यानी ओवरऑल कितनी है? फाइव। ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? दस हज़ार को, ठीक है। तो एक किसको करेगा? दो हज़ार को, ठीक। जब एक दो हज़ार को करेगा तो दो किसको करेगा? चार हज़ार को। ये किसको करेगा? छः हज़ार को। यानी ए टाइप की वस्तु कितने में खरीदी होगी? चार हज़ार में। बी टाइप की वस्तु कितने में खरीदी? छः हज़ार में। अब उसने पूछा कि वस्तु ए का विक्रय मूल्य कितना है? क्रय मूल्य कितना है? चार हज़ार। क्रय मूल्य कितना है? चार हज़ार। तो इस ए का जो सेलिंग प्राइस है वो आएगा, ये कितना है? चार हज़ार। और लाभ कितना है? पंद्रह पंद्रह प्रतिशत, एक सौ पंद्रह प्रतिशत, ठीक। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, ये कट गया है ज़ीरो ज़ीरो, और ये आएगा फोर्टी सिक्स। यानी सेलिंग प्राइस कितना हो गया? छियालीस सौ। किसका? ए का, ये आ गया छियालीस सौ, ठीक, ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है एक दुकानदार ने तेरह दशमलव पाँच किलोग्राम की दर से अस्सी किलोग्राम चीनी खरीदी। वह इस चीनी को सोलह किलोग्राम वाले एक सौ बीस किलोग्राम चीनी मिला देता है। बीस प्रतिशत लाभ कमाने के लिए उसे मिश्रण को किस दर पर बेचना होगा? ठीक, ठीक है। यार तेरह दशमलव पाँच किलो पर किलोग्राम वाली चीनी कितनी है? अस्सी किलोग्राम। ओवरऑल कितना हो गया? ये हो गया वन ज़ीरो एट ज़ीरो, ठीक। इसी प्रकार सोलह किलोग्राम वाली कितनी है? एक सौ बीस। ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा उन्नीस बीस, ठीक। टोटल कितनी हो गई? अस्सी हो रही है, यानी टोटल दो सौ किलोग्राम, दो सौ किलोग्राम का मूल्य कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा तीन हज़ार, यानी दो सौ किलोग्राम का मूल्य कितना है? तीन हज़ार। ठीक ठीक है। अब दो सौ किलोग्राम का जो कॉस्ट प्राइस है, दो सौ किलोग्राम का कॉस्ट प्राइस कितना आ गया? तीन हज़ार। अब दो सौ किलोग्राम का सेलिंग प्राइस कितना आ जाएगा? दो सौ किलोग्राम का सेलिंग प्राइस देख लो, क्योंकि क्यों उसने लाभ परसेंट दे रखा ना, कितना दे रखा? एक सौ बीस। ठीक, ये लाभ निकाल लिया, टोटल कितना आया? छत्तीस सौ। ठीक, अब उसने बोला है कि उसे विक्रय मूल्य को किस दर पे बेचना होगा, विक्रय मूल्य को किस दर पे बेचना, यानी एक किलोग्राम की कीमत किस हिसाब से होगी, मतलब एक किलोग्राम का सेलिंग प्राइस कितना होगा, यानी 200 किलोग्राम का सेलिंग प्राइस कितना है? छत्तीस सौ। तो एक किलोग्राम का सेलिंग प्राइस होगा छत्तीस सौ अपॉन टू हंड्रेड, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटा एक अट्ठा अट्ठारह, यानी एक किलोग्राम पर किस हिसाब से बेचना पड़ेगा? अट्ठारह, एक किलोग्राम बेचना होगा अट्ठारह रुपये के हिसाब से। ठीक ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो एक व्यक्ति पचास रुपये कलम की दर से पचास कलम खरीदता है, यानी टोटल कलम की कीमत कितनी हो जाएगी? टोटल कलम की कीमत हो जाएगी, एक कलम पचास की है, टोटल पचास कलम है, यानी कीमत कितनी हो गई? पच्चीस सौ। ठीक ठीक है। अब वो कह रहा है यदि चालीस कलमों को पचास पाँच प्रतिशत हानि पर बेच दिया, यानी चालीस कलमों की जो सेलिंग प्राइस है वो कितनी हो जाएगी? चालीस कलम और एक कलम की कितनी? पाँच, हानि कितनी हो रही? पाँच की, ये लो पाँच की हानि, यानी कीमत कितनी होगी चालीस कलमों की? चालीस कलमों होगी उन्नीस सौ रुपये की। ठीक ठीक है। अब उसका कहना है कि यार बचे हुए कलम, बचे हुए कितने कलम बचे हैं अपने पास? बचे हुए हैं दस कलम। ठीक है, और दस कलम बचे हैं तो इनकी कॉस्ट प्राइस कितनी हो जाएगी? एक कलम की पचास है, दस कलमों की कीमत हो गई कॉस्ट प्राइस पाँच सौ रुपये। ठीक ठीक है। उसने कहा कि कुल लाभ कितना है? दस प्रतिशत। ठीक, अपना कीमत कितनी है? पच्चीस सौ। टोटल अगर कीमत देखें, टोटल अगर सेलिंग प्राइस देखूं मैं तो ये पच्चीस सौ पे कितना प्रतिशत है? दस प्रतिशत। ये लो इस पर दस प्रतिशत, ओवरऑल कितनी हो जाएगी? ये हो जाएगी सत्ताईस पचास। ठीक है, टोटल अगर देखें तो पचास कलमों की कीमत कितनी है? सत्ताईस पचास। ठीक ठीक है। जिसमें से मैंने चालीस बेच दी तो बचे हुए कितने हैं भाई? दस कलमों की जो सेलिंग प्राइस कितनी बची है वो बचेगी सत्ताईस सौ पचास माइनस उन्नीस सौ, ये बचेगी आठ सौ पचास। ठीक, यानी दस कलमों की सेलिंग प्राइस कितनी है? आठ सौ पचास। दस कलमों की कॉस्ट प्राइस कितनी है? पाँच सौ। तो लाभ कितना हो जाएगा? लाभ हो जाएगा तीन सौ पचास का, तीन सौ पचास का। अगर लाभ परसेंट निकालूं तो किस में निकलेगा? पाँच सौ पे। और कितना निकलेगा? सौ परसेंटेज के लिए सौ, सौ से सौ गया, पाँच से गया सत्तर टाइम, यानी जो बची है दस कलमों को सत्तर प्रतिशत लाभ पर बेचेगा तब जाके आपका दस प्रतिशत लाभ मिलेगा ओवरऑल पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक विक्रेता ने एक घड़ी और एक दीवार घड़ी तीन सौ नब्बे रुपये में खरीदी। घड़ी को दस प्रतिशत लाभ पर तथा दीवार घड़ी को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचते हैं। इस तरह से उसे इक्यावन दशमलव पचास प्रतिशत हाँ पचास रुपये का लाभ होता है। दीवार घड़ी के वास्तविक मूल्य तथा घड़ी के वास्तविक मूल्य के बीच अंतर कितना है? यार देखो उसने क्या किया कि दोनों घड़ियाँ तीन सौ नब्बे में खरीदी और लाभ कितना मिल रहा है, लाभ मिल रहा है उसे इक्यावन दशमलव पचास का, ठीक। और यह जो है कितने पे, तीन सौ नब्बे पे। परसेंटेज के लिए मैंने निकाल लिया, परसेंटेज के लिए सौ का मल्टीप्लाई कर दिया, ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट गया, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गया, ठीक। ओवरऑल मेरा कितना लाभ प्रतिशत, ये है पाँच सौ पंद्रह अपॉन उनचालीस, ठीक ठीक है। अब एलिगेशन रूल लगाओगे, एक घड़ी कितने दस प्रतिशत लाभ पर, दूसरी घड़ी किस हिसाब पंद्रह प्रतिशत लाभ पर, ओवरऑल लाभ कितना हो गया पाँच सौ पंद्रह अपॉन उनतालीस, ठीक ठीक है। ये इधर ले लो, यानी ये कितना आएगा पंद्रह माइनस पाँच सौ पंद्रह अपॉन उनतालीस, ये कितना आएगा पाँच सौ पंद्रह अपॉन उनतालीस माइनस टेन, ठीक ठीक है। अब देखो अब क्या करते हैं, इसको सोल्व करूँगा तो यह आएगा आपका सत्तर अपॉन उनचालीस, और इसको सोल्व करूँगा तो यह आएगा एक सौ पच्चीस अपॉन उनतालीस। उनतालीस से उनतालीस गया, पाँच से ये गया चौदह टाइम, पाँच से ये गया पच्चीस टाइम, ठीक। तो रेशो कितना आ रहा, चौदह रेशो पच्चीस का, यानी दोनों की कीमत कॉस्ट प्राइस कितनी आएगी चौदह अनुपात पच्चीस, यानी ओवरऑल देखूँ तो ये उनतालीस टोटल दोनों की वैल्यू किसके बराबर है, तीन सौ नब्बे के बराबर। एक की वैल्यू किसके बराबर, दस के। अब उसने बोला दोनों का डिफरेंस कितना है, भाई एक की वैल्यू दस के बराबर है तो दोनों का अंतर कितना है ग्यारह, तो ग्यारह रिप्रेजेंट करेगा एक सौ दस को, ग्यारह रिप्रेजेंट करेगा एक सौ दस को, यानी कीमत कितनी हो जाएगी दोनों की, दोनों के बीच का अंतर कितना है एक सौ दस, ठीक ठीक है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है एक ट्रांजिस्टर के अंकित मूल्य से बत्तीस रुपये कम कर देने से कर देने के बाद भी दुकानदार को पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता। यदि इसका कॉस्ट प्राइस तीन सौ बीस रुपये है, अंकित मूल्य पर बेचने से कितने प्रतिशत लाभ होगा? सबसे पहले तो उसने अपने को कॉस्ट प्राइस दिया है, लाभ परसेंट भी दिया है, ठीक है, और अंकित मूल्य निकालना है। कुल मिला के वो लाभ डिस्काउंट देना ही नहीं चाहता, ठीक है, डिस्काउंट देना ही नहीं चाहता, यानी कुल मिला के अंकित मूल्य पर क्या बेच रहा है सामान, ठीक है। तो अंकित मूल्य निकाल लो भाई, मैंने मान लिया अंकित मूल्य अपना कितना है, मैंने मान लिया एक्स। यदि इस अंकित मूल्य से मैंने क्या कर दिया, बत्तीस घटा दिया, तो यह एक सेलिंग प्राइस होगी। जब ये सेलिंग प्राइस होगी तो अपना कॉस्ट प्राइस कितना है, तीन सौ बीस। इसको भी सेलिंग, जब ये सेलिंग प्राइस है तो इसको भी सेलिंग प्राइस बना लो। जब कॉस्ट प्राइस ये है तो लाभ प्रतिशत कितना दे रखा है, पंद्रह, ठीक है। तो ये आपकी सेलिंग प्राइस बन गई, यानी ये भी सेलिंग प्राइस, ये भी सेलिंग प्राइस। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, ये कटा दो से सोलह और ये पाँच, पाँच से कट गया पाँच दो दस, पाँच तीन पंद्रह, ठीक, सोलह दिया तीन सौ अड़सठ, यानी एक्स बराबर हो गया तीन सौ अड़सठ माइनस बत्तीस, टोटल हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो और ये कितना हो जाएगा चार सौ। यानी मेरी अंकित मूल्य, मेरा अंकित मूल्य कितना है चार सौ, ठीक ठीक है। अब देखो उसका कहना है कि अगर अंकित मूल्य पर बेचने पर, यानी कॉस्ट प्राइस तो है अपने पास तीन सौ बीस रुपये, कॉस्ट प्राइस तो है तीन सौ बीस रुपये और बेच कितने में रहे भाई, अंकित मूल्य पे बेचने ही कहा ना उसने, अंकित मूल्य चार सौ, यानी कुल मिला के लाभ कितना हुआ अस्सी का, और ये किस पे हुआ तीन सौ बीस पर, ठीक। परसेंटेज के लिए हंड्रेड का मल्टीप्लाई एक ज़ीरो से एक ज़ीरो, आठ से एक कटा चार और चार से एक कट गया पच्चीस, यानी कितना लाभ होगा अगर अंकित मूल्य पे तो पच्चीस परसेंट, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी ये करेक्ट आंसर, ठीक ठीक है। तो अपन आप क्लास यहीं ऑफ करते हैं। आप चैनल को लाइक करो, चैनल शेयर करो, चैनल सब्सक्राइब करो, ठीक है। तो थैंक यू एवरीवन, कल तक के लिए।